Hello friends, SHIV ACADEMY YouTube channel पे आपका स्वागत है। और अगर आप CTET या STET को क्लियर करना चाहते हैं तो इस वीडियो को ध्यान से देखेंगे, हमारे चैनल को लाइक सब्सक्राइब करेंगे और हमें फॉलो करेंगे। तो जैसा कि आपको ये वीडियो में टाइटल नज़र आ ही रहा है, इस वीडियो के अंदर हम India के Neighbours के बारे में जानने वाले हैं, मतलब कि India के पड़ोसी देश कौन से हैं। एग्ज़ाम में अगर आप पीछे के एग्ज़ाम को देखोगे, स्टडी करोगे तो ये क्वेश्चन कई बार टारगेट होता है कि India के पड़ोसी देश कौन से है। कई बार ये पूछा जाता है नॉर्थ में कौन सा पड़ोसी देश है, साउथ में कौन सा है, आ, वेस्ट में कौन सा पड़ोसी देश है, ईस्ट में कौन सा पड़ोसी देश है। तो ऐसे करके डिफरेंट तरीके से इस टॉपिक से क्वेश्चन टारगेट होते हैं। बट ये पड़ोसी देश को जानने से पहले मैं एक और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन जो है आपको बताना चाहूँगी। वो क्वेश्चन ये है कि हमें ये भी जानना पड़ेगा कि हमारा जो कंट्री है उसकी पोजीशन क्या है वर्ल्ड के मैप पे, या वर्ल्ड के अंदर हमारा जो कंट्री है उसकी लोकेशन क्या है। तो और ये जान क्यों रहे हैं, क्योंकि ये भी एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से इम्पोर्टेंट जो है टॉपिक है और हम इस वीडियो के अंदर इसको कवर करेंगे। तो ये देखिए, यहाँ पे आपको एक ग्लोब का पिक्चर दिखाई दे रहा है। तो हमारा जो कंट्री है, हमारा जो कंट्री है वो यहाँ पे है, ठीक है। तो अगर ये क्वेश्चन आता है कि भाई हमारा जो कंट्री है वो कौन से गोलार्ध में है, तो ये हमारा जो कंट्री है वो Northern hemisphere में है। किस में है? Northern hemisphere में। हिंदी में इसको बोलते हैं उत्तरी गोलार्ध। और अब ये Northern hemisphere क्यों है, ये देखिए ज़ीरो डिग्री जो लैटिट्यूड है जिसको equator बोला जाता है, ये equator होती है, इसके ऊपर का जो हिस्सा होता है वो Northern hemisphere होता है और इसके जो नीचे का हिस्सा होता है वो Southern hemisphere होता है। हिंदी में हम इसको दक्षिण गोलार्ध बोलते हैं। तो लोकेशन का अब हमें क्लियर हो गया है कि भाई हमारा जो कंट्री है वो उत्तरी गोलार्ध में है। क्यों? क्योंकि ये equator से ऊपर है। दूसरी चीज़ है, एक लाइन और यहाँ से पास हो रही है, ये भी लैटिट्यूड है, इसको हम ट्रॉपिक ऑफ कैंसर बोलते हैं। फ्रेंड्स ये ध्यान रखना है, ये जो लैटिट्यूड और लॉन्गिट्यूड होती हैं ये इमेजिनरी लाइंस होती हैं लोकेशन को स्टडी करने के लिए, टाइम को स्टडी करने के लिए। तो अब यहाँ पे ये आता है, ये, ये क्वेश्चन यहाँ पे ये अगर आप देखोगे तो ये भी अच्छा इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है कि भाई लैटिट्यूड कौन सी लाइनें होती हैं और लॉन्गिट्यूड कौन सी होती है। तो इसको याद रखने का सीधा सा तरीका है, ये देखो ये लेटी हुई लाइनें, लेटी हुई जो लाइनें होती हैं वो लैटिट्यूड होती है और लॉन्गिट्यूड याद रखने का तरीका है ये उस। और लॉन्गिट्यूड की अगर हम बात करें तो इसके ऊपर इस पिक के अंदर आपको कुछ जो लाइनें हैं वो दिखाई दे रही है जो ऐसे हैं, मतलब ऐसे करके जा रही हैं, ऐसे करके जा रही हैं। ये क्या होती हैं आपकी लॉन्गिट्यूड होती हैं। तो ये भी हमारा साथ का साथ लोकेशन का डिस्कशन करते हुए क्लियर हो गया कि लेटी हुई लाइनें लैटिट्यूड हैं और लॉन्गिट्यूड आपकी जो लंबी लाइनें हैं। तो अभी हमारा क्वेश्चन अगर एग्ज़ाम में आता है कि India कौन से गोलार्ध में है, तो आपका आंसर है उत्तरी गोलार्ध, नॉर्दर्न hemisphere. तो हमने ये इस मैप की, इस पिक्चर की हेल्प से किया है। तो आप आसानी से, रट्टा मारने की आपको ज़रूरत नहीं है, क्योंकि रट्टा मारने से हम एग्ज़ाम को क्लियर नहीं कर सकते हैं। अब आ जाता है हमारा, हम हमारे टॉपिक पे आते हैं, India के पड़ोसी देश। अब एग्ज़ाम के अंदर ये क्वेश्चन जो है डिफरेंट तरीके से टारगेट होता है, कभी किसी तरीके से, बट टारगेट ज़रूर होता है। तो आपने क्या देखना है, हम देखेंगे कि India के जो पड़ोसी देश हैं ये भी टू कैटेगरीज में डिवाइड करते हैं। कुछ ऐसे पड़ोसी देश हैं जो हमारे साथ लैंड बाउंड्री को शेयर करते हैं, कुछ ऐसे देश हैं जो हमारे पड़ोसी तो हैं बट लैंड बाउंड्री नहीं है, मतलब हमारे और उनके बीच में क्या है, पानी है। तो इस वीडियो के अंदर हम एक एक के बारे में डिटेल में जानेंगे, और इस क्यों, क्योंकि आप देख के इसको सीख रहे हो तो आप इसको भूल ही नहीं सकते हो। चलिए आगे चलते हैं, हम आगे चलते हैं। ये मैप आपको दिखाई दे रहा है। इस मैप पे सबसे पहले हमारा जो पड़ोसी देश है हिमालय की तरफ, जिसको हम नॉर्थ भी बोल सकते हैं, ये है चाइना। चाइना है एक बिग कंट्री है जिसकी पॉपुलेशन जो है दुनिया में सबसे ज़्यादा है। दूसरा है हमारा यहीं पे नेपाल। तीसरा जो हमारा पड़ोसी देश है जो हमारे साथ लैंड बाउंड्री को शेयर करता है वो है भूटान। इसी के साथ में हमारा एक ये बांग्लादेश भी यहाँ पे आपको नज़र आ रहा है। यानी कि आपको फोर जो पड़ोसी हैं वो तो बिल्कुल यहीं पे मिल गए। अब यहाँ पे इसी के साइड में आ जाइए, ये है म्यांमार। एक क्वेश्चन ये भी पूछा जा सकता है आपको कि म्यांमार का पुराना नाम क्या था, तो म्यांमार का जो पुराना नाम था वो ब्रमा, बर्मा था। अब आ जाइए आप हमारे वेस्ट की तरफ, हमारे India के वेस्ट की तरफ। तो यहाँ पे हम देखेंगे हमारा जो पड़ोसी देश है पाकिस्तान, ठीक है, जिसकी बाउंड्री आप देखोगे तो जम्मू एंड कश्मीर, पंजाब, राजस्थान, गुजरात से लग रही है। उसके बाद में है अफ़गानिस्तान। अफ़गानिस्तान का भी जो हिस्सा है वो हमारी लैंड बाउंड्री को टच करता है। तो ये हमारे वो पड़ोसी देश हैं जो हमारे साथ लैंड बाउंड्री को शेयर करते हैं। अब आ जाइए हम उन कंट्रीज़ के बारे में जानने वाले हैं जो हमारे पड़ोसी देश हैं लेकिन लैंड बाउंड्री को शेयर नहीं करते हैं, वो हमारे आइलैंड पड़ोसी हैं। आइलैंड क्या होता है? एक ऐसा पृथ्वी का एक ऐसा हिस्सा जो चारों तरफ से पानी से घिरा हुआ हो, और जो तीन तरफ से घिरा होता है उसको हम पेनिनसुलर लैंड बोलते हैं। तो हमारा जो ये दक्षिण का जो एरिया है वो पेनिनसुलर लैंड है, क्योंकि यहाँ पे ईस्ट से, वेस्ट से और साउथ से ये क्या है, साउथ से ये पानी से घिरा हुआ है, तो ये तीन तरफ से घिरा हुआ है, इसलिए क्या है, ये एक पेनिनसुलर लैंड है। तो अगर हम आइलैंड कंट्रीज जो हमारे पड़ोसी है उनकी बात करें तो एक तो श्रीलंका है, यहाँ पे आपको नज़र आ रहा है, और जो दूसरा है वो मालदीव है। ये लक्षद्वीप है हमारे आइलैंड्स, और ये है हमारे आइलैंड्स अंडमान एंड निकोबार। तो ये जो दोनों पड़ोसी देश हैं ये हमारे पड़ोसी हैं, लेकिन लैंड बाउंड्री को शेयर नहीं करते हैं। फ्रेंड्स, मैंने ये वीडियो सिर्फ इसलिए नहीं बनाया कि मुझे इसको यूट्यूब पे डालना था, क्योंकि मैंने अपना C TET, STET, S TET two times, T G T, P G T two time, P R T one time किया हुआ है, तो मुझे पता है कि कैसे तैयारी करके हम इजीली इस एग्ज़ाम को क्रैक कर सकते हैं। तो आपने क्या करना है, इसको वीडियो को सिर्फ एक रट्टा मार लेना कि ये ये पड़ोसी देश है, उसको भूल जाते हैं, लेकिन अगर आपने पिक्चर से देखा है तो इसको आप आसानी से याद रख सकते हो। अब आपका एक ये वीडियो में ये जानने के साथ में एक चीज़ और भी है जो आपको इसी टॉपिक के साथ जाननी चाहिए। हमारा जो कंट्री है वो आ, दुनिया का सातवां सबसे बड़ा कंट्री है, सातवां, सेवन्थ नंबर पे। तो क्वेश्चन ये पूछे जा सकते हैं कि उससे बड़े कंट्री कौन से हैं। तो सबसे पहले नंबर पे आता है रशिया, दुनिया का सबसे बड़ा जो है कंट्री है। सेकंड नंबर पे कनाडा, थर्ड पे यूएसए, फोर्थ पे चाइना, फिफ्थ पे ब्राज़ील, सिक्स्थ पे ऑस्ट्रेलिया, सेवन्थ पे India हमारा कंट्री है। चलते चलते मैं आपको ये और बताना चाहूँगी कि हमारे पास टू ग्रुप्स ऑफ आइलैंड्स हैं, और वो ग्रुप्स ऑफ आइलैंड्स हैं, एक तो अंडमान एंड निकोबार, एक तो है हमारे पास अंडमान एंड निकोबार, दूसरा है लक्षद्वीप। तो क्वेश्चन एग्ज़ाम में कई बार टारगेट हुआ है या हो सकता है कि बे ऑफ बंगाल में क्या है, कौन सा आइलैंड ग्रुप है, तो आपका आंसर होगा अंडमान एंड निकोबार। और अरेबियन सी में कौन सा है, तो आपका आंसर होगा लक्षद्वीप। और ये इंडियन ओशन है। तो ये हमारे इस वीडियो से हमने जाना कि हमारे कंट्री की लोकेशन क्या है, कौन सा नंबर है, हमारे पड़ोसी देश कौन से हैं। फ्रेंड्स, अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ इसको लाइक करें, सब्सक्राइब करें, अपने फ्रेंड्स के साथ, रिलेटिव्स के साथ इसको शेयर करें। और मैं एस टेट और सी टेट के पेपर से पहले सारे टॉपिक कवर करने वाली हूँ, आप इसको फॉलो करते रहिए। डेफिनेटली ईजी ईजीली आप इस एग्ज़ाम को पास कर पाओगे।